हे डाकमेन भाईयो, कैसो आप सबी, उमीद करता हूँ, आप सबी बहुत अच्छे होंगे, तो फाइनली, आप लोगों को जिस वीडियो का बे सब्री से इंतजार था, वो वीडियो आ चुकी है, जी हाँ, आप अपना बेस्ट बर्जन कैसे बन सकते हो, आपको इस वीडियो म बहुत ज्यादा पसंद आने वाला है, साथ ही साथ, ये वीडियो आप सभी डाकमेन भाईयो के बहुत काम आने वाला है, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले, मैं आप सभी डाकमेन भाईयो को बता दू कि मैं खुद एक डाकमेन लरका हूँ, और मैं सिर्फ और सिर्फ ड बेस्ट वर्जन बनना एंग, सबसे पहले, सबसे आपको DRESSING सेंस की knowledge होनी चाहिए, ये चीज आपको जितना ज्यादा अच्छा knowledge होगा, आप उतना ज्यादा STYLIST दिखोगे, और खुद को Best वर्जन बननाने में बहुत ज्यादा help मिलेगा, तो आपको dressing sense की proper knowledge होनी चाहिए अगर आपको dressing sense की knowledge नहीं है तो चाहे मरजी आप कितने भी अच्छे कपरे पहन लो आप attractive नहीं दिखने वाले हो अब इसका मतलब ये भी नहीं कि आपको बहुत नहंगे कपरे पहने या फिर बहुत सस्ते आप कहीं से भी कोई भी कपरे लो महेंगे लो सस्ते लो कोई फरक नहीं परता है आपको color combination की knowledge होनी चाहिए आपके उपर हम darkminler को कौन कौन से color अच्छे लगते हैं ये चीज़ आपको पता होना चाहिए आपके skin complexion के उपर कौन से color के कपरे अच्छे लगेंगे उपर proper video बना रखा है जिसका link आपको description में मिल जाएगा आप वहां से जाके उस video को देखे और अपने dressing sense की knowledge को increase करें और खुद को attractive बनाने में पहला कदम आगे बढ़ाए rule no.2 hairstyle और beard ये चीज़ आपका जितना ज़्यादा neat and clean होगा आप उतने ज़्यादा effective दिखोगे अगर आपका hairstyle आपके face shape के according होगा तो आप बहुत ज़्यादा अच्छे लगोगे साथ ही साथ अगर आपको चेहरे पे beard आती है तो उसे proper shape में रखे अगर आपको beard नहीं आती तो कोई दिकत नहीं है आप clean shaped रखे लेकिन आप beard और hair को अपने face shape के हिसाब से रखे खासकर अपने hair को time to time cut करवाए साथ ही साथ अपने hair को अपने face shape के हिसाब से एक perfect hair कर दे ताकि आप बहुत ज़्यादा attractive लगे rule no.3 skincare अगर आप अपने चेहरे का ध्यान नहीं रखते तो यकीन मानो आप बिल्कुल अच्छे नहीं दिखोगे फ़र्क नहीं परता आप गोरे हो काले हो यह बिल्कुल matter नहीं करता अगर आपका skin healthy है आपके चेहरे पे एक भी pimple वगेरा नहीं है आपका skin बिल्कुल glowing है अ एकनी है सकार है उसके मुकाबले आप बहुत ज्यादा सेक्सी दिखोगे तो फर्क नहीं परता आप गोरे हो काले हो जैसे भी हो मैं खुद एक डाग में लरका हूं इसलिए मैं आपको बताता हूं कि आप अपने skin की care करें आप अपने चेहरे को time to time wash करें उस पे ध्यान दे एक अच्छा skincare routine फॉलो करें जिससे आपका skin बहुत ज्यादा healthy और sexy दिखेगा तो यह चीज आपको ध्यान में रखना है रूल नमबर 4 आपने dressing sense बदल लिए आपने hair style weird style तक को बदल ला आपने एक अच्छा skincare routine भी follow कर लिया लेकिन अगर आपकी body perfect नहीं है तो आप बिल्कुल अच्छे नहीं दिखोगे विंटर्स में तो आप layering करके अच्छी dressing sense की knowledge बरहा के आप अच्छे दिख सकते हो लेकिन summer जब आएगा तो आप बिल्कुल अच्छे नहीं दिखोगे इसलिए आप अपने body पे work करो, gym जाओ, physical activity करो जिससे आपका सरीर perfect होगा मैं यह नहीं कर रहा कि आप एक अच्छी body grow करो, ना आप अपने सरीर को fitness में लाओ, आप ऐसा बनो कि आपके सरीर पे कोई भी कपरा अच्छा लगे, बस इतना ही, आप इतने में बहुत ज़्यादा sexy दिखने लगोगे rule number 5, confidence, हम dark miller को में सबसे ज़्यादा यही कमी होती है, और ये चीज़, ये चीज़, अगर आपने एक पार build कर लिया, तो यकीन मानो, आगे के 4-5 point आप के लिए कुछ भी नहीं है अगर आप अपने अंदर confidence level high कर लेते हो, तो यकीन मानो dark miller को की यही problem है, किसी से मिलते जूलते वक्त हमारा confidence बिल्कुल low होता है लेकिन आप यकीन करो, अगर आप अपना confidence level एक बार build कर लेते हो, तो आपके सामने अच्छे अच्छे आदमी भी पीछे रह जाएंगे तो आपको अपना confidence level high करना है, खुद को हमेशा energetic रखना है, और साथी साथ अपने confidence level को बहुत ज़्यादा high करना है तो बस इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और हाँ अगर आप एक डाक मिलनर के हो, और अभी तक अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो क्या कर रहे हो भाई हो, अपने इस डाक आमी फैमली को बहुत आगे तक ले जाना है, तो